नमस्कार। सिर्फ 500 रुपये से 500 रुपये से हज़ार रुपये बनाना मैं सिखाऊंगा, यानी कि 500 रुपये पर डे हो गया और यानी कि पाँच तई पंद्रह, यानी पंद्रह हज़ार रुपये महीने। पंद्रह हज़ार रुपये महीने एकदम आसानी से कमा सकते हो, बहुत कुछ मेहनत की ज़रूरत ही नहीं है, एकदम आसानी से। और मेरा टारगेट जो है इस वीडियो में, उसमें ये है कि वो व्यक्ति जिनके पास बहुत कम पैसे हैं, जिनके पास पैसे नहीं हैं, जो कहीं लेबरी कर रहे हैं, कहीं ऐसी जगह काम कर रहे हैं जहाँ उनकी इच्छा नहीं है लेकिन उन्हें पैसे के कारण काम करना पड़ रहा है। बहुत सारी ऐसी जगह होती हैं जहाँ अगर व्यक्ति फंस जाता है, काम करता है, क्योंकि उसे लगता है कि अगर कुछ डांट रहा है, कोई आपको बहुत धमका रहा है, बहुत सारी बातें होती हैं, बहुत सारी डिफ़िकल्टीज होती हैं, फिर क्या होता है, लेकिन वो उसको सहता है। क्यों सहता है? वो इसलिए सहता है क्योंकि उसे पता है कि अगर मैं कल इस काम पे नहीं आऊँगा तो मेरे परिवार का क्या होगा, मेरे बच्चे क्या खाएंगे, क्योंकि दूसरे दिन अगर वो नहीं जाएगा तो पैसे नहीं आएंगे, पैसे नहीं आएंगे तो घर का खाना नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि वो रोज़ कमा रहा है, रोज़ खा रहा है। ये सारी डिफ़िकल्टीज़ हैं, मैंने देखा है खुद अपने सामने, कर कुछ नहीं पाता हूँ, बट बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको सताया जा रहा है। माना किसी को सताया जा रहा है कि नहीं ऐसा नहीं ऐसे करो, ऐसा नहीं ऐसे करो, डांटा जा रहा है, बेइज्जती की जा रही है, लेकिन वो बेचारे क्यों ऐसा कर रहे हैं? क्योंकि उन्हें पता है कि यार अगर मैंने इनसे कुछ कहा या मैं मैं ये नौकरी छोड़ देता हूँ तो कल क्या होगा। उन सारे लोगों के लिए ये वीडियो है। और अगर आप ऐसे किसी व्यक्ति को जानते हो जिसके लिए ये बहुत परेशानी का सब्जेक्ट है कि यार नहीं, उसे मजबूरी में जाना पड़ रहा है, मजबूरी में उसे वो काम करना पड़ रहा है, वो काम का मतलब कोई भी काम हो सकता है, लेबरी का हो सकता है, या तो उसमें दो तरीके से होता है, या तो उस काम की बहुत कठिनाई है, बहुत कठिन काम है तो भी उसे करना पड़ रहा है क्योंकि अगर वो कल नहीं जाएगा तो उसे पैसे नहीं मिलेंगे, तो उसे परिवार का क्या होगा। दूसरी चीज़ ये होती है कि कुछ ऐसा काम है जो काम तो करना पड़ रहा है लेकिन उसके शरीर के लिए नुकसानदायक है, कि कोई फ्लेम जा रही है, कुछ धुआं ऐसा जा रहा है, जो ऐसी इन्वायरमेंट में काम कर रहा है जहां वो परेशान है, लेकिन फिर भी फिर वो नहीं छोड़ पा रहा है क्योंकि उसे लग रहा है कि यार अगर कल नहीं जाएंगे तो क्या होगा। सच में ऐसा होता है। आप हो सकता है आप अच्छी जगह पे हो, अच्छे पदों पे हो, तो आपको ये बातें फील ना रही हो रही हो, लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ऐसी परिस्थितियों में हैं जो वो ना चाहते हुए भी उन्हें वो काम करना पड़ रहा है क्योंकि उन्हें पता है कि अगर वो एक दिन नहीं जाएंगे तो उनके परिवार का पेट नहीं भरेगा। उन सारे लोगों के लिए मैं एक छोटा सा बिजनेस आइडिया है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन मैं उन्हें एक ऐसी हेल्प कर रहा हूँ कि वो कल से भी चाहें तो अपने पैसे कमा सकते हैं और ऐसी जगहों से छुटकारा पा सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहला क्या है, मैं चकरपुर मंडी है मेरे घर के पास या मेरे कानपुर में कह दें तो चकरपुर मंडी में फल, आलू और प्याज और बड़े बड़े जितनी भी सब्जियां हैं और जितने भी फल हैं उसमें बहुत बड़ा कारोबार होता है। कानपुर में है। फलों की मंडी कह दें या सब्जियों की मंडी कर दें, लेकिन वो छोटी मोटी नहीं, बहुत बड़ी मंडी है, ठीक है। तो वो चकरपुर मंडी है जहाँ पे मैं गया था।
डेट बता देता हूँ 22 फरवरी, ताकि देखिए डेट मैं क्यों बताता हूँ 22 फरवरी, और समय भी बता देता हूँ लगभग लगभग एक बजे। और मैं डेट क्यों बताता हूँ ये भी मैं बताऊँ कि वो इसलिए बताता हूँ ताकि आपको ये ना भ्रम रहे कि भाई आ, आज जो मैं रेट बता रहा हूँ वो आज तो कुछ और है। मान लीजिए पाँच साल बाद ये वीडियो देखा जा रहा है, तो मैंने मान लीजिए चौबीस रुपये बताया हो किसी का रेट और उस दिन अस्सी रुपये हो जिस दिन आप वीडियो देख रहे हो, तो आप कहोगे अरे ये सर तो बेकार की बातें बताते हैं, ऐसा है ही नहीं, तो वो करने का साहस ही ना जुटा पाए। तो ये याद रखो कि अगर आज वो डेट है जिस डेट जिस डेट पे है तो उसे डबल कर लेना, बस मैं जो सिस्टम बताऊँ ना उससे डबल करते। तो मैं उस जगह जब गया चकरपुर मंडी में तो बहुत सारे फ्रूट्स बिक रहे थे, बहुत सारी चीज़ें बिक रही थी, बट अभी गर्मी आने का समय है तो जो सबसे ज़्यादा वायरल फ्रूट रहता है गर्मियों में वो रहता है संतरा। मैं दिखाता हूँ, ये संतरा है, है ना। तो ये किन्नू और संतरा में अंतर याद रखना, एक रेड कलर का एकदम ऑरेंज कलर का होता है वो किन्नू होता है, ठीक है, और ये संतरा है, ठीक है। लोग संतरा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आपको संतरा ही खरीदना है और मैं संतरे का ही बता रहा हूँ, इसीलिए मैंने एक ये यहाँ पे रखा हुआ है ताकि आप भ्रमित ना हो कि कहीं किसी और वो, क्योंकि और सस्ता है तो फिर ना भ्रमित हो जाओ कि वो सस्ता है कोई आपको महंगा दे दे, क्योंकि आप यहाँ से समझ के गए हो, सीख के गए हो, इसलिए मैं ये फल आपको दिखा रहा हूँ। तो वहाँ पे जब मैं गया तो जो फल था, ये संतरा था, वो लगभग लगभग चल रहा था चौबीस रुपये किलो, चौबीस रुपये। लेकिन शर्त ये थी कि आपको कम से कम बीस किलो लेना था, क्योंकि वो एक पेटी आपको लेनी पड़ती है और पेटी में बीस किलो आते हैं। अच्छी क्वालिटी का मैं बता रहा हूँ, एकदम सड़ियल क्वालिटी का नहीं, अच्छी क्वालिटी का जो संतरा था वो चौबीस रुपये किलो चल रहा था, ठीक है। अब जब चौबीस रुपये किलो चल रहा था तो मुझे लगा कि यार ठीक है, मतलब और एक चीज़ मैं बताता चलूँ यहाँ फलों में, फलों में जब आप भी खरीद करोगे, परचेजिंग करोगे तो आप बार्गेनिंग कर सकते हो। याद रखना, ये नहीं कि जो बोल दिया आप लेके चले जाओ क्योंकि नए हो, आप बार्गेनिंग कर सकते हो, जो आपका रेट है वो आप बताओ। जैसे मान लीजिए चौबीस चल रहा है, ठीक है, आपने कहा भैया हम बीस किलो रुपए किलो लेंगे, अगर आपकी इच्छा है तो दे। बहुत सारी जगह लगा हुआ है, तो जहां आपको बाईस में मिल जाए, तेईस में, मतलब मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, ये नहीं कि आप बाईस तेईस में ही मांगो, जो वहां का रेट चल रहा है उससे दो चार रुपए निगोशिएशन भी हो जाता है, ठीक है। मैं उनके लिए जो मैंने पहले जैसा डिटेल दिया उनके लिए बता रहा हूँ। तो आपको सिर्फ 500, यानी कि अगर मान लो चौबीस रुपये तेईस रुपये चल रहा है, मैंने बताया तेईस रुपये, लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ पच्चीस रुपये, ताकि कैलकुलेशन में मैं यहाँ आसानी से आपको बता सकूँ। तो अगर बीस की पेटी लोगे तो पाँच सौ रुपये का होगा सिर्फ, है ना। तभी मैंने कहा कि पाँच सौ रुपये से बिजनेस आसानी से किया जा सकता है। तो अब वहाँ पे आप गए तो फर्स्ट एक चीज़ याद रखना, निगोशिएशन करना, जितना अधिक से अधिक हो सके निगोशिएशन करना। एक जगह बात नहीं बनती है तो दूसरी जगह, दूसरी नहीं तीसरी जगह, ठीक है, आप निगोशिएशन करना। दूसरी चीज़ मैं बता दूं आपको, हमेशा याद रखना, अच्छा फल लेना, क्योंकि उससे क्या होता है कि उसकी लाइफ बढ़ जाती है। मान लीजिए आज आपने फल लिया, अच्छी क्वालिटी का लिया, अच्छा फल लिया, भले ही वो एक रुपये महंगा हो, लेकिन होता यह है कि जब आप आज नहीं बेच पाए, माना आज नहीं बेच पाए, कल नहीं बेच पाए, तो कम से कम चार पाँच छः दिन चल जाता है। लेकिन अगर आप वही एकदम फाइनल स्टेज का फल ले लोगे, मतलब ऐसी स्थिति का कि बस कल गड़बड़ हो जाए, तो फिर वो घाटा हो जाएगा, है ना। तो इस पर ध्यान रखना कि भले ही एक दो रुपये महंगा हो, आप अच्छी क्वालिटी का फल लेना और वो बिकने में आसान होता है क्योंकि वो ग्राहकों को अट्रैक्ट करता है। तो आपने मान लीजिए 500 का फल ले लिया, 20 किलो ही ले लिया, मैं ज़्यादा की बात नहीं कर रहा हूँ, 20 किलो ले लिया, दूसरा कोई भी फल ले सकते हैं, लेकिन संतरे का मैं यहाँ पे आपको समझाऊंगा तो ज़्यादा अच्छा है। साइकिल, साइकिल ज़रूर रखो। और मैं यहाँ शकरपुर की बात बता रहा हूँ, आपके क्षेत्र में जो मंडी हो, बड़ी मंडी में जाना, छोटी मंडी में जाओगे तो मार्जिन कम हो जाएगा, ठीक है, मार्जिन ऑफ मनी कम हो जाएगा। तो जो आपकी सबसे बड़ी मंडी हो, थोड़ा सा थोड़ा सा सेट, मतलब ये नहीं कि आप ये सोचो कि लोडर से ले आएंगे इससे, नहीं, अपनी साइकिल से जाना है, साइकिल के पीछे बांधना है और बांध के ही लाना है, ठीक है, ताकि आपका वो कन्वेंस बचे। देखिए जरा सी चीज़ है, अगर वही कन्वेंस कन्वेंस में डाल दोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है ना, तो कन्वेंस बचे। मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको बताऊं, जब मेरा एक्सपीरियंस क्या रहा कि जब मैंने वहाँ पे तेईस रुपये का देखा, चौबीस रुपये का देखा, और ख़राब वाले तो बहुत सस्ते थे, मतलब ख़राब का मतलब ख़राब नहीं, क्वालिटी में कम वाले तो और सस्ते थे। जब मैं बाहर आया तो मैं आपको सच बताऊं, बड़ी सी दुकान लगी थी बाहर, जो शादी वगैरह के लिए फल नहीं पैक करते हैं उस टाइप की दुकान लगी थी, उसी जगह से बाहर, यानी कि सिर्फ वो मंडी के अंदर था और वो मंडी के बाहर। तो मैंने सोचा चलो पूछते हैं भाई, पूछने में क्या जाता है। और मेरा अनुमान ये था कि यार यहाँ पे ट्रांसपोर्ट नहीं लगा होगा तो ये अगर वहाँ पे तेईस रुपये बिक रहा होगा तो यहाँ हो सकता है भाई पैंतीस रुपये बिक रहा हो, मेरा अनुमान था। आ, मुझे लेना था नहीं, एक किलो ले लेता ज़्यादा से ज़्यादा, यही सोचा था। अब मैनेजर ने जब वहाँ पूछा तो उस पहले तो वहाँ मिला नहीं कि भैया यहाँ नहीं है, मेरे पास नहीं, उनके पास है। तो मैं जब दूसरी दुकान पे पहुँचा तो मैंने सोचा चलो यहाँ से ले लेते हैं, पूछते हैं क्या रेट है। तो क्वालिटी वो नहीं थी, मतलब जैसी क्वालिटी जो सुपर क्वालिटी में देख के आया था तेईस रुपये चौबीस रुपये, वो क्वालिटी नहीं थी। उनका दो तीन दिन पुराना था लगभग, और मतलब बहुत अच्छा नहीं था, थोड़ा सा। तो हमने पूछा कि भाई क्या रेट है, तो मेरे पैरों के तले की ज़मीन खसक गई। उसने बोला अस्सी रुपये सर। मैंने कहा यार अस्सी रुपये, सच आप विश्वास करो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप अस्सी में बेचो, ना ना कतई नहीं, आप सिर्फ पचास में बेचना है ना। लेकिन मैं अपनी बात बता रहा हूँ जो मैंने फील किया, जो मैंने अनुभव किया। मैंने कहा अस्सी रुपये किलो, हाँ हाँ सर अगर पाँच किलो लेंगे तो दस रुपये कम हो जाएंगे, आपको सत्तर में पड़ जाएगा एक रेट, ऐसा मुझसे बोला। तो मुझे बहस तो वहाँ कोई करने का कोई मतलब नहीं था, बस मैं रेट ले रहा था, मैं चला आया। फिर जब मैं अपनी मंडी में आया जहाँ पे मैं अपना वो ख़रीदता हूँ, फल वगैरह ख़रीदता हूँ या कुछ ख़रीदता हूँ, तो वहाँ मैंने पाया कि साठ रुपये किलो है। यानी कि अगर आप पचास में बेचो, यानी अगर तेईस चौबीस में ला के आप पचास में बेचो तो आपको सीधा डबल का इनकम होगी हंड्रेड परसेंट। बस ये है कि अब ये बात आएगी कि सर बेचे कहाँ, आपने ये सारी चीज़ें बताई, खरीदेंगे कहाँ से खरीदेंगे, चकरपुर ना चले आना कानपुर में। बहुत ध्यान समझो, जो आपके क्षेत्र की मंडी है, जो आपके क्षेत्र में बड़ी छोटी मंडी नहीं, बड़ी मंडी, आप पता करना कि भाई बड़ी फलों की मंडी कहाँ है यहाँ पे। दो चार फल वालों से पूछना कि भैया बड़ी फल की मंडी कहाँ है यहाँ पे। बस इंक्वायरी, एक से ना पूछ लेना, दो चार दस से पूछना, तो आपको पता चलेगा कि बड़ी फल की मंडी कहाँ है। आप बड़ी फल की मंडी जाना, भले ही बीस किलोमीटर हो, भले ही पच्चीस किलोमीटर हो, थोड़ा सा साइकिल से ट्रेवल हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन आप मेहनत करोगे। आप जितनी वहाँ कारखाने में मेहनत कर रहे हो उससे तो कमी है ना। आप साइकिल से जाओ, अपने पीछे बांधो और ले आओ, और उस 20 किलो फल को किसी अच्छी सोसाइटी के सामने बेचना। मैंने अभी आपको बताया सबसे अच्छी क्वालिटी का फल लेना और सबसे अच्छी सोसाइटी, जो आपके क्षेत्र में सबसे अच्छी सोसाइटी हो, पॉश सोसाइटी हो, ऐसा हो कि भाई ये बहुत अच्छे और बहुत अच्छे और बहुत संपन्न लोग यहाँ रहते हैं, बहुत पैसे वाले, वहाँ अखबार बिछा के लगा देना अच्छे से। 20 किलो फल बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं, अच्छे से अखबार बिछा के लगा देना, ठीक है। अब बस उसको वहाँ बेचना। पचास रुपये किलो दोगे ना, जो साठ रुपये दे के आया है, जो सत्तर रुपये दे के आया है, वो आपको पचास रुपये दोगे तो तुरंत ले लेगा। और वो लोग दो दो तीन तीन किलो लेते हैं, जो ठीक ठाक लोग होते हैं, वैसा नहीं होता। तो आपके दस बारह ग्राहक में ही आपका काम संपन्न हो जाएगा और आपको पाँच सौ रुपये मिल जाएंगे। जितनी जितनी परेशानियों से आपने तीन साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये जो रेट चल रहा है, वो इतनी परेशानियों से पूरा कमाए होगे, सुबह से शाम तक काम करके कमाए होगे, ये थोड़े से समय में काम। और ये वहाँ तो आप रोज़ जाओगे तो इतने ही रुपए मिलेंगे, लेकिन अगर ये काम करोगे तो बहुत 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 ज़्यादा बढ़ोतरी होगी, क्योंकि आज आप भले ही बीस किलो लाओ, क्योंकि आपका पाँच सौ रुपये अब हज़ार हो गए। आप सोचो, अब शाम को आपका हज़ार हो गए, अब आप हज़ार का ला सकते हो, चालीस किलो फल ला सकते हो, तो आपको दो दिन दौड़ना नहीं पड़ेगा, एक दिन दो दिन में बेच लोगे। फिर आप ज़्यादा पचास किलो फल ला सकते हो, तो वहाँ भी बार्गेनिंग अच्छे से हो जाएगी, जो आपको तेईस को दे रहा था वो बीस को दे देगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये होगी कि आप रोज़ नहीं दौड़ना पड़ेगा, आप तीन दिन के अल्टरनेट पे जाओगे, तीन दिन बेचोगे, वैरायटी ऑफ फल ज़्यादा हो जाएगी। तो मेरा समझाना ये है भैया कि आप अगर इस तरीके से काम करोगे, अगर आसानी से काम करोगे, तो आपको जो वो वो दिक्कतें हैं ना, जो आपको लोग आपको जो बुरा भला कहते हैं, जो आपको डांटते हैं, या जो छोटी-छोटी गलती हो जाए तो पता नहीं क्या-क्या बोल देते हैं, तो उससे नहीं होगा, आप खुद के मालिक हो जाओगे और आसानी से आप अपना ये काम कर सकते हो। और पाँच सौ रुपये बच रहा है, कल हज़ार बचेगा तो तीस हज़ार हो जाएगा महीना। जब अगर आप हज़ार का फल लाओगे, चालीस किलो लाओगे तो तीस हज़ार हो जाएगा, तो आप तीस हज़ार कमाने लगोगे। तो ये आसान है और ये तरीके से आप एक दास्ता से मुक्ति पालोगे और दूसरा आप अपने खुद के मालिक हो जाओगे, आपको चीज़ें पता हो जाएंगी और फिर आप अच्छा बिजनेस करने लगोगे और आप संपन्नता की तरफ चले जाओगे। आ, मैं एक चीज़ और यहाँ बताता चलूँ कि ये जो भी मैं बताता हूँ, छोटी-छोटी चीज़ें बताता हूँ, छोटे-छोटे बिजनेस बताता हूँ, मेरा जो दो तरीके के लोग हैं, एक वो जो अच्छे पैसे वाले हैं और पैसे वाला बिजनेस करना चाहते हैं उनके लिए भी मैं बताता हूँ, और एक वो जो एकदम परेशान है, जिनके पास पैसे नहीं है, उनके लिए भी बताता हूँ, ताकि दोनों लोग सही से चल सके। बहुत सारे लोग हैं जो ऐसे वीडियोस बनाते हैं जो जो मतलब वो छोटा लेवल का लोग व्यक्ति है ना, जो बेचारा वो और ठग जाता है, कुछ 400-500 किसी से ले लिया, सेमिनार करा दिया, ये करा दिया, और वो सोचता है कुछ, तो उससे और बेचारा परेशान हो जाता है। तो मैं छोटे छोटे बिजनेस आइडियाज़ आपको बताने की कोशिश करता हूँ ताकि आप आसानी से कर सको, ताकि आप आसानी से आगे बढ़ सको। बस एक चीज़ और कहना चाहता हूँ कि अगर आप ऐसे व्यक्ति हो जो ये बिज़नेस नहीं करना चाहते हो, तो जो है, जो व्यक्ति आपकी नज़र में ऐसा है उसे ये बिज़नेस बता देना। वो अगर उसके पास मोबाइल नहीं है तो आप अपने मुंह से बता देना कि भाई ऐसे ऐसे कर लो, ऐसे ऐसा। मेरा नाम लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप अपनी तरफ से बताओ। मेरा बस उद्देश्य ये है कि उस व्यक्ति तक ये बात पहुंच जाए। अगर मोबाइल है तो मोबाइल से शेयर कर देना, अगर नहीं है तो मुंह से शेयर कर देना कि ऐसा ऐसा ऐसे कर सकते हो यार, तो अच्छा रहेगा, और परेशानी में हो तो तुम्हें परेशानी से मुक्ति भी मिल जाएगी। बस इतना ही कहना है। अगले वीडियो तक मैं आपसे विदा चाहता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार।